ध्यान से सुनिए, अगर ये न्यूज़ गलत भी है, ये किस तरीके की पब्लिसिटी हो गई है मुझे कुछ नहीं पता, और जो है इतना बड़ा ये मुद्दा बन जाएगा। मेरी एक वीडियो वायरल हुई थी, सलमान जी ज़िंदगी बिगाड़ते नहीं बनाते हैं, डायरेक्ट salman khan को टारगेट कर रहे हैं। मुझे किसी को बताने में भी शर्म आती है, salman khan ये अच्छा नहीं हुआ, सौ लोगों के बीच में मेरी बेइज्जती की गई है। जब आपके होते हुए आपकी प्रेजेंस में विकी कौशल जी को धक्का मार दिया, और अरे अभी विकी कौशल जी का चल रहा है ना, तो वो भी तो सलमान जी के बाउंसर ने किया, मैं थोड़ी ना वहाँ कूद पड़ी या हनुमान जी थोड़ी ना कूद पड़े। अब बताइए विकी कौशल जी को कौन नहीं जानता, कैटरीना कैफ जी के हस्बैंड है, कौन नहीं जानता भाई। वायरल भाभी बोलते हैं। देखिए ये जो हो रहा है ये बिल्कुल भी सही नहीं हो रहा है।
जो भी हुआ है गलत हुआ है, कैसे उसकी इमेज ख़राब कर रहे हैं मार्केट के अंदर, बदतमीजी है मतलब।
मम्मी वगैरह बहुत डरी हुई हैं कि हेमा ये कि salman khan के साथ बात, अरे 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 ऐसा ऐसा कर रही है, अरे कुछ हो गया तुझे तो। से न जाने मेरे जैसी कितनी hema sharma को इस तरीके से धक्के मारते होंगे। ये वाकया मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भूलूंगी जो मेरे साथ हुआ था। लेकिन जब भी वो वाकया मैं दोहराती हूँ तो वापस से मैं इमोशनल हो जाती हूँ। ये नज़रअंदाज किया जा रहा है, ये अवॉइड किया जा रहा है। मैं hema sharma
मैं गौरव सक्सेना
और आप देख रहे हैं
Viralbollywood.
Viralbollywood. मेरा नाम hema sharma है और जैसे आप देख जानते हैं कि कुछ फिल्मों के मैं हिस्सेदार रही हूँ, पार्ट रही हूँ, जैसे कि यमला पगला दीवाना फिर से, वन डे, Dabangg 3 जो आजकल चल रहा है, Dabangg 3 एक्ट्रेस को एक्ट्रेस, तो उसका हिस्सा रही हूँ मैं, येस नो डाउट। और अभी रिसेंटली एक सीरीज़ आई है इंस्पेक्टर अविनाश, तो उसकी भी मैं एक you know part हूँ and meet my husband.
Hi, मेरा नाम गौरव सक्सेना है और मैं हेमा जी का हस्बैंड हूँ। और आज इनका ये इंटरव्यू था तो मैं स्पेशली ओवरनाइट जर्नी करके साउथ अफ्रीका से बस अभी पहुँचा हूँ मैं मुंबई। सो लाइक 18 डिग्री से 36 डिग्री, मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं किसी आग के गोले में आ चुका हूँ। <laughs>
हाँ, ये एक्चुअली कल रात ही जो है वहाँ से निकले हैं, अफ्रीका से आए हैं और स्पेशली इसलिए आए हैं क्योंकि जिस तरीके की न्यूज़ चल रही है अभी, तो मैं यहाँ पर अकेली हूँ, तो मुझे मॉरल सपोर्ट देने के लिए भी आए हैं, क्योंकि ये जिस तरीके से न्यूज़ इतनी बड़ी हो चुकी है ओवरनाइट, है ना, रातों रात सलमान जी मेरे पेज पे, मैं सलमान जी के पेज पे जंप किए जा रहे हैं, कपड़े चेंज हो रहे हैं, बस सलमान जी कभी ब्लैक ब्लैक शर्ट में है, मैं वाइट में हूँ। पहली बार ऐसा फिर पहली बार Selfie लेना चाहती थी, Selfie में चाहती थी मैं सलमान जी और ऐसे हों, आमने सामने हों, लेकिन ये ऊपर वाले ने क्या कर दिया है, पूरा पेज भर दिया है मेरा। इतने इतने मीडिया हाउसेस ने छाप दिए हैं कि मैं पढ़ नहीं सकती। अब तो लगता है कि हाँ ठीक है, ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इतने सारे सब कुछ मतलब हो चुका है एक ही पेज पे कि मतलब ये किस तरीके की पब्लिसिटी हो गई है मुझे कुछ नहीं पता। इस तरीके का तो कुछ था ही नहीं, it was not like intentionally, ये हो गया, इत्तेफाक से हो गया। और uh, मैं बहुत सहमी भी हूँ, डरी भी हूँ, मैं स्ट्रेस में हूँ बहुत ज़्यादा, मैं सो नहीं पा रही हूँ। वापस से मैं आपको बता देती हूँ, मैंने जस्ट एक इंसिडेंट शेयर किया था वीडियो में और मुझे नहीं पता था वो इतनी जनता तक पहुँच जाएगी और मीडिया कर्मी तक पहुँच जाएंगे और सभी मीडिया कर्मी जो है उसी पे जंप कर बैठेंगे और जो है इतना बड़ा ये मुद्दा बन जाएगा।
वायरल भाभी।
वायरल भाभी जो आपने नाम रखा है, ये क्या सोच है इसके पीछे?
एक्चुअली ये नाम मैंने नहीं रखा, ये नाम मुझे दे दिया गया है from my Instagram family, from public जनता। मेरी एक वीडियो वायरल हुई थी uh, जो अपने सुनील ग्रोवर जी हैं गुत्थी, मेरे हस्बैंड मुझको प्यार नहीं करते, ज़िंदगी बर्बाद हो गया, ना जाने किस किस का हो गया। तो बस ऐसे ही जो है हम कहीं गए थे फंक्शन में अलीगढ़, तो इनका बर्थडे था एक्चुअली उस दिन एट एट अक्टूबर। तो पब्लिक ने डिमांड की, जैसे पता है कि भाई एक्ट्रेस हैं, तो लोगों ने बोला कि हेमा जी प्लीज़ कुछ हो जाए। तो ये थोड़े से बहुत ही खुश मिजाज वाले पर्सनालिटी हैं, इन्होंने सोचा थोड़ा कि कौन सा सॉन्ग लगाया जाए, तो इन, इनका दिमाग काम किया कि एक काम करते हैं हेमा उस पर कर दो, मेरे हस्बैंड मुझको प्यार नहीं करते। और मैं उसमें इतनी डूब गई, वीडियो शूट करने वाले यही हैं, जो वो वीडियो जो वायरल हुई है, तो बस वो वीडियो दस दिन के अंदर वायरल हो गया। और उसी इसी तरीके से पब्लिसिटी हुई थी जैसे आज ये चल रही है, वो पॉजिटिव थी, ये नेगेटिव है। तो तब से मेरा नाम बन गया है वायरल भाभी। तो हर कोई मुझे सोशल मीडिया पे वायरल भाभी बोलते हैं, एंड because of him, मेरे हस्बैंड मुझको बहुत प्यार करते हैं।
मैम, आपने अभी जब बात की आपको बोला तो मुझे डर बहुत लगता है, किस चीज़ से आपको डर लगा?
देखिए ये जो हो रहा है ये बिल्कुल भी सही नहीं हो रहा है। मैंने एक बात रखी थी, जो बात मेरे साथ हुई थी, ठीक है। अब उसको मीडिया वाले ना कभी-कभी डायरेक्ट salman khan को टारगेट कर रहे हैं। salman khan जी तो के साथ मेरी कोई बात ही नहीं हुई है, मैं तो मिली ही नहीं हूँ। मैंने सिक्योरिटीज़ कहा है कि मेरे साथ गलत बिहेव किया गया है ना, इंसल्ट की गई मेरी, तो उन्हीं तक रखें। और अभी मुझे लग रहा है कोई मीडिया हाउसेज नहीं रह गया जिसने ये नहीं छापा हो, है ना। तो मैं तो अकेली हूँ, सलमान जी मतलब सलमान, मैं कौन हूँ, who I am, I am zero, I am nothing in front of him. अगर मैं बात करूँ तो उनको लेके मैं किस तरह की पब्लिसिटी कर सकती हूँ, सवाल ही नहीं पैदा होता ना। ये हो गई है एक्सीडेंटली, बट यस ये जो मैंने बात कही है ये सच कही है, it happened with me to me. और मैं चाहती हूँ इतनी ईमानदारी से ये बात मैं सलमान जी को भी बताऊँ अगर वो मुझे बुलाए तो, और मैं चाहती हूँ कि मुझे बुलाएं, पूछे मुझे कि हेमा हुआ क्या था आखिर, क्यों ये बात इतनी बड़ी बनी। तो ये आपके चैनल से भी, चैनल के थ्रू मैं उनको रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ आप ये जानें एक बार कि ये हुआ क्या था, इतनी बदतमीज़ी क्यों की गई एक लड़की के साथ। सिर्फ एक लड़की Selfie लेना चाहती थी, फ़ोटो लेना चाहती है, हर कोई चाहता है, आपके फ़ैन हैं, हज़ारों फ़ैन हैं, उनमें से मैं भी एक जिसने आपके साथ फिल्म भी कर ली।
मैम, Dabangg 3 आपको कैसे मिली और ये जो मैटर जो हुआ है?
उसका पूरा डिटेल में आप थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं कि कब हुआ, कैसे हुआ?
देखिए, Dabangg 3 कैसे मिली, ऑब्वियसली जैसे सबको सारी चीज़ें उसके लिए एक, एक एक्ट्रेस के लिए जो जो चीज़ें होनी चाहिए वो सब कुछ कि भाई आप कैसे दिखते हैं, आपका ऑडिशन होगा, आपकी सारी चीज़ें होंगी, उसी तरीके से मुझे मिली। मैंने ऑडिशन दिया इसके लिए, मैंने, मैंने पास किया है ऑडिशन इसका। उसके बाद मेरा सीन डिसाइड हुआ था कि सलमान जी के साथ होगा and I was very happy when I came to know कि भाई मेरा सीन जो है सलमान जी के साथ है। बट अनफॉर्चुनेटली बीच में मुझे पता चला कि मेरा सीन जो है अब सोलो है, सलमान जी के साथ नहीं है। तो मैं अपसेट हो गई थी कि चलो यार अभी ये क्या हो गया, अब करना पड़ेगा सलमान जी के साथ। एटलीस्ट Dabangg 3 में काम कर रही हूँ जिसका मैं हिस्सा बनना चाहती थी, चाहे कुछ भी हो जाए। तो बस एक Selfie लेना चाहती थी, फिल्म ख़त्म हो गई, Selfie नहीं ले पाई। मिलना चाहती थी, फिल्म ख़त्म हो गई, 10 से 12 साल निकल गए, लेकिन मैं कभी उनको मिल ही नहीं पाई। तो इस चीज़ का मुझे दुख रहा और मैं बस किसी तरीके से पंडित जनार्दन जी से मिली। बहुत सारे लोगों को रिक्वेस्ट की मैंने कि प्लीज़ आप मुझे मिला दो, मिला दो, लेकिन कोई भी रेडी नहीं था, क्योंकि कोई भी इंसान ये कहने के लिए रेडी नहीं था मुझे ले जाके कि भाई ये hema sharma है और जो है ये आपसे मिलना चाहती है, बस दो बात करना चाहती है। क्योंकि पर्सनालिटी इस किस्म की है ना सलमान जी, कोई भी इंसान डरता है उनसे, नाम है, फेम है। तो बस पंडित जनार्दन जी बोले हाँ मैं बहुत छोटी बात है, मैं लेके चलता हूँ और मैं बोलूँगा ये मेरी शिष्य है और जो है आपकी जो है बहुत इज्जत करती है। बस बात इतनी सी थी, चले गए दोनों। और जो है वहाँ पे जो उनके सिक्योरिटीज़ गार्ड ने हमको जैसे देखा उसके बाद हमको धक्के मारने शुरू कर दिए, निकल जाओ यहाँ से, निकल जाओ। पंडित जनार्दन जी ने थोड़ा ब्रेक लिया, पोज लिया कि भाई थोड़ा 2 मिनट बात करनी है। मैं कुछ नहीं बोल पाई, बस मैंने इशारे में किया सर, सर बस एक फ़ोटो, सर एक फ़ोटो। उम्मीद में गई थी कि बस एक मुलाकात हो जाएगी, ये बोल पाऊँगी सर मेरा नाम hema sharma है, अपना हाथ सर पे रख दीजिए, लेकिन वो शायद मेरे नसीब में नहीं था। फिल्म मैंने कर ली, पहला सीन मुझे मिल गया, मेरे बर्थडे पर रिलीज़ हो गई, लेकिन एक Selfie, एक मुलाकात मेरी बाकी रह गई।
मैम, जिस तरह से आपका वीडियो वायरल जा रहा है, फैमिली से कितना सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है और salman khan है। सर, आप कैसे, जब आपको ये पता चला तो आपको क्या रिएक्शन?
नहीं, मेरा रिएक्शन बिल्कुल सेम था कि जो भी हुआ है गलत हुआ है। अभी पीछे हम लोगों ने एक वायरल न्यूज़ देखी थी जहाँ पलक तिवारी ने बोला था कि छोटे कपड़े पहन के अलाउ नहीं करते सलमान साहब, और उन्हीं के नीचे जो उनके नीचे के लोग हैं। पर्सनली मैं salman khan का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ बचपन से ही, बट जब मुझे मालूम पड़ा तो मैंने फुल सपोर्ट दिया कि अच्छा है कि कम से कम salman khan को भी पता चलना चाहिए कि उसके जो इर्द गिर्द लोग हैं वो कैसे उसकी इमेज ख़राब कर रहे हैं मार्केट के अंदर। या सो मेरा फुल सपोर्ट मेरी वाइफ के साथ है।
हाँ, एक्चुअली, अ, थोड़ा सा शुरू में इनको लगा हेमा ये, ये, ये क्या न्यूज़ हो गया, ये क्या, ये क्या हो गया, लेकिन उसके बाद he took time and he said Hema don't worry, I am with you, and that's why he came overnight and you know and he sitting with me कि हेमा कोई बात नहीं। बट इनको ये आज पता चला कि मेरे साथ सेट पे इस तरीके से बदतमीजी हुई, तो he is personally he is also feeling bad. हाँ गौरव,
या या ऑब्वियसली मतलब मेरे फ्रेंड अक्रॉस द वर्ल्ड मेरे फ्रेंड हैं, चाहे वो यूरोप हो, यूके हो, यूएस हो, सो उन सब का भी यही आया था कि ये तो बहुत बदतमीजी है। मतलब अगर कोई इंसान मूवी में काम कर रहा है, साथ में कोई स्टार है, उसके साथ ये हो रहा है, तो एक नॉर्मल इंसान के साथ क्या बिहेव होता होगा वहाँ पर। क्योंकि ये कोई ऐसे रैंडमली तो नहीं गई थी वहाँ पर, पार्ट थी उस यूनिट का, आ, वहाँ पे शूटिंग कर रही, तो अगर कोई स्टार के साथ ये होता होगा तो पता नहीं बाकी लोगों के साथ ये सिक्योरिटी वाले क्या करते होंगे।
तो मम्मी वगैरह बहुत डरी हुई हैं कि हेमा ये कि salman khan के साथ अरे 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 ऐसा ऐसा कर रही है, अरे कुछ हो गया तुझे तो। मम्मी कुछ होगा तो समझ ले सीधा सलमान जी के पास पहुंच जाना, हमारी बेटी की तरह। मैंने तो सीधा ये बोल दिया, लेकिन वो बात अलग है, सलमान जी ज़िंदगी बिगाड़ते नहीं है, बनाते हैं, बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी बनाई है। बस यही छोटी सी मेरी भी उम्मीद थी सलमान जी, लंबी चौड़ी कोई बात ही नहीं थी। इतने लोगों को पार करके मैं आपकी फिल्म का हिस्सा बनी, क्या क्या नहीं किया होगा। इतना आसान नहीं होता बड़े बड़े ए ग्रेड फिल्म का हिस्सा बनना। लोग कह देते हैं छोटा मोटा कैरेक्टर करती है, उससे ज़रा पूछ के देखिए जो वो करती है, उसने वहाँ तक पहुँचने के लिए हंड्रेड लोगों को बीट करती है वो, तब जाके उसको छोटा कैरेक्टर मिलता है। तो मैंने वो पार किया। बस क्या ख्वाहिश थी मेरी आपसे मिलने की, तो मिलने की थी, उसके बदले मुझे इतना धक्का मुक्की, इतनी इंसल्ट सहनी पड़ गई पड़ गई। क्यों क्यों ऐसे मेरे जैसे न जाने कितने लोग होंगे। तो प्लीज़ सलमान जी, एक ही लाइफ है हम सबके पास, आपके पास भी मेरे पास भी। आपसे मिलना चाहते हैं प्लीज़ दिल खोल के मिलिए, मैं तो ये कहना चाहती हूँ। अब आप दिल खोल के लोगों से मिलिए, जो भी लोग मिले बोले कि क्या बात है यार, जैसा सुना था वैसा पाया भी। ये आपकी जो सिक्योरिटीज़ हैं, आप इनकी वजह से आपकी इमेज ख़राब हो रही है, जबकि आपको तो पता ही नहीं है। बहुत सारी आवाज़ें दबा दी जा रही हैं। ये डिसाइड करते हैं कि अ, मंदिर के अंदर कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा। प्लीज़ थोड़ा सा आप अपनी आंखें खोलें, प्लीज़, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। न जाने मेरे जैसी कितनी hema sharma को इस तरीके से धक्के मारते होंगे। चलिए मैंने तो हिम्मत दिखाई, लोगों ने मेरी बात पहुंचाई आप तक। मीडिया, मीडिया वालों को, मीडिया वालों को मैं थैंक यू बोलना चाहती हूँ। मेरी वीडियो तो चल गई, ना जाने कितनी लड़कियों को इस तरीके से धक्के दिए जाते होंगे और आपको पता भी नहीं है। इनको सबसे पहले लड़कियों की इज्जत करना सिखाएं जो आप करते हैं, इनको दिखा, इनको बताएं इंसानों से कैसे बात करते करनी चाहिए जो आप करते हैं। तो प्लीज़ अपने आसपास अच्छे लोग रखें जैसे आप खुद हैं, माशाअल्लाह। आपका नाम इन, इनकी वजह से आपका नाम ख़राब हो रहा है, जबकि आपको तो पता भी नहीं है कि एक hema sharma आई थी जिसको धक्के मार के निकाल दिया गया। आपको तो पता ही नहीं है, आपको तो अब पता चल रहा है कि क्या बवंडर है। शायद आपने जिक्र किया हो कि पता नहीं तुम लोग क्या करते रहते हो, लेकिन उसी तरीके से मैं कहना चाहती हूँ कि मुझे भी आप बुलाएं और मेरी भी बात पूरी सुनें आप।
मैम, क्वेश्चन उठ रहा है कि इतना साल क्यों, मतलब जब हुआ था तो अगर अपन तब बोलते तो शायद मैटर तब सॉल्व हो जाता, क्योंकि अभी वो तीन साल के ऊपर हो गया, तो लोग वही पूछ रहे हैं कि अब क्यों?
देखिए मेरी कोई प्लानिंग तो है नहीं कि तीन साल बाद ही मैं बोलूँगी, है ना। मुझे तो ये बात बोलनी नहीं थी। उसके बाद जब ये मेरी इंसल्ट हुई थी मैंने ख़त्म कर दिया था salman khan जी का चैप्टर कि अब मुझे Selfie नहीं लेनी, मुझे मिलना भी नहीं है।
ये तो मेरा परसों का इंटरव्यू था और एक्सीडेंटली उन्होंने मुझे पूछ लिया कि हेमा जी कोई ऐसा वाकया, कभी ऐसा कोई सीन जिससे आप बहुत हर्ट हुई हो, आपको लगा अब मैं बॉलीवुड छोड़ दूंगी या आपको लगा हो कि अब मेरी लाइफ ख़त्म हो गई, तो सोचने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि यस, मैंने वहाँ पे शेयर किया ये जो मेरे साथ हुआ था। मैंने कहीं ये जिक्र नहीं किया, ये तो परसों मैंने न जाने कैसे जिक्र कर दिया, शेयर किया, जो इतना वायरल हो गया। सभी मीडिया कर्मियों ने जो है डायरेक्ट को actress hema sharma dabangg 3, अ, जो है क्लेम्स salman khan, अरे भैया salman khan कहाँ से आ गया, सिक्योरिटीज़ हैं, उसको आप बीच में प्लीज़ थोड़ा सा जो रियल है रियलिटी दिखाएं। तो ये अब 3 साल बाद ही मेरे ऊपर वाले ने क्यों निकलवाया, salman khan जी जाने और ऊपर वाला जाने, मैं कुछ नहीं जानती हूँ, मैं कुछ नहीं जानती हूँ। I am nothing, I am zero in front of you, कोई कंपैरिजन नहीं है। मैं आपकी बहुत रेस्पेक्ट करती हूँ, बस बात इतनी सी थी, एक बार मिलना चाहती थी, एक बार अपने बारे में कुछ कहना चाहती थी, आपकी थोड़ी सुनना चाहती थी, बस।
मैम, जिस तरह से आप आपके साथ में बदतमीजी हुई है, आपको लगता है कि अगर ये मैटर अगर सामने आएगा और ये प्रूव हो गया तो सलमान की इमेज को भी थोड़ा ये होगा, क्योंकि होता है ना कि सलमान के बॉडीगार्ड निकला है, अगर प्रूव हो गया तो उनके भी इमेज पे थोड़ा ये होता है।
देखिए प्रूफ की तो ये बात है, प्रूफ कैसे होगा, मुझे आप पूछ लीजिए ना, मुझे आप बुला लीजिए और मैं बोल देती हूँ कि किसने किया था और कौन-कौन वहाँ पे थे। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन ये तभी होगा जब सलमान जी मुझे बुलाएंगे, है ना। अब इसमें कितनी सच्चाई है कितनी झूठ है वो मैं जानती हूँ सिर्फ, है ना। तो इसलिए इस बात को अगर आपको समझना है तो उसके लिए तो मुझे बुलाना पड़ेगा, तो ही आप समझ पाएंगे कि एक्चुअली हुआ क्या था। और ये आगे किसी के साथ नहीं होना चाहिए, मेरी रिक्वेस्ट है।
मैम, पर अगर salman khan अगर अपनी गलती मान लेते, जिस चीज़ से मतलब उनके जो बाउंसर लोग ने आपको किया है, अगर वो गलती मान लेते तो लोग के जहन में वही रहेगा कि सलमान के बाउंसर लोग ऐसे ही करके, मतलब कि वो लोगों की रिस्पेक्ट नहीं करते, लड़कियों की।
अरे अभी विकी कौशल जी का चल रहा है ना, तो वो भी तो सलमान जी के बाउंसर ने किया, मैं थोड़ी ना वहाँ कूद पड़ी या हनुमान जी थोड़ी ना कूद पड़े। अब बताइए विकी कौशल जी को कौन नहीं जानता, कैटरीना कैफ जी के हस्बैंड है, कौन नहीं जानता भाई, उनको तो जो छोटा बच्चा वो भी जानता है। तो मैं तो किस खेत की मूली हूँ, मैं, मैं तो मैं वापस से बोल रही हूँ I am nothing. और उस वक्त तो मैं बिल्कुल भी कुछ नहीं थी, एक सहमी सी लड़की थी। तो जब उनको नहीं छोड़ा सलमान जी, आप इसी से समझ लीजिए ना कि ये बात में hema sharma की घटना में कितनी सच्चाई है। जब आपके होते हुए आपकी प्रेजेंस में, अ, विकी कौशल जी को धक्का मार दिया और आपने उनको गले लगाया, तो सेम मेरे साथ भी कीजिए ना कि मुझे उन्होंने धक्का मारा, आप मुझे गले लगाइए ना, मुझे आप बुलाइए ना, मुझे पूछिए ना हेमा ओके तू कम, अ, तू आ और मेरे से बता क्या बात हुई थी, मैं समझूंगा बात को। या एक Selfie क्लिक करा लीजिए। चलिए Selfie तो आप Selfie छोड़ दीजिए सलमान जी, बात बहुत बड़ी हो गई है। बस मैं चाहती हूँ कि मैं तो अकेली हूँ, आपके पास तो सब कुछ है, और कितनी सच्चाई है कितनी नहीं वो आप मुझे बुलाइए और मैं बताना चाहती हूँ, मैं दिल से बताना चाहती हूँ कि हाँ ये मेरे साथ हुआ था, ये, ये वाक़या मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भूलूंगी जो मेरे साथ हुआ था।
मैम, एक सोशल, सोशल मीडिया चल रहा है जिसमें लोग है ना बिना सोच समझे कुछ भी बोल देते हैं। जैसे आपने सलमान के बारे में।
नहीं बोला, पर जिस तरह से कमेंट आ रहे हैं उसमें आपको कैसे बोलते अगेंस्ट बोल रहे हैं, जिसको स्टोरी भी नहीं पता, गाली दे रहे हैं, कुछ भी गलत बोल रहे हैं, तो वो कितना हर्ट करता है आपको?
मैंने एक्चुअली कमेंट सेशन में मैं गई नहीं हूँ क्योंकि मुझे पढ़ना ही नहीं है, मेरे अंदर इतनी शक्ति भी नहीं है। मैं वो पढ़ूंगी तो पता नहीं मैं कहाँ चली जाऊँ, है ना, कोमा में भी जा सकती हूँ, तो मुझे वो रास्ते जाना ही नहीं है। मैंने एक बात कही, सलमान जी के बहुत बड़े फ़ैन हैं वो, सलमान जी के बारे में सुनना नहीं चाहते हैं कोई भी यंगेस्ट चीज़ या बैड बैड न्यूज़, तो मैं उनकी रेस्पेक्ट करती हूँ उनके सभी फैंस की, बट मैंने जो कहा है वो सच कहा है और मेरे साथ वो हुई है बात, इसलिए वो मेरे दिल से रोते रोते निकली है। और आज ये कितने इंटरव्यूज़ मैं कर रही हूँ, लेकिन जब भी वो वाक़या मैं दोहराती हूँ तो वापस से मैं इमोशनल हो जाती हूँ। मुझे लगता है कि वो आज ही मेरे साथ हुआ है, आज ही मुझे किसी ने धक्का मारा और आज ही मैं तड़प रही हूँ कि बस एक Selfie लेनी है मुझे, बस एक बार बात करनी है सलमान जी से। ऐसा लगता है आज ही वो हुई है, तीन साल पुरानी बात।
सर आप क्या कहना चाहोगे जिस तरह से मैम के साथ, ये वाइफ के साथ में हुआ है, औरत की रिस्पेक्ट करना कितना ज़रूरी है?
हम्म, मैं कह सकता हूँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो वही है। सलमान भाई के यहाँ पर उनकी दो बहनें अलवीरा एंड अर्पिता, सो कितनी रेस्पेक्ट देते हैं वो अपनी बहनों को। अगर कल को उनकी बहनों के साथ ऐसी धक्का मुक्की हो तो वो क्या करेंगे? तो यहाँ से ही आप मेरा आंसर ले सकते हैं।
मैम फाइनली ये कब एंड होगा?
हाँ जी, ये तो देखिए, ये कब, ये सलमान जी,
ये जो चीज़ है, क्या ये एक ऐसा, एक ऐसा चीज़ भी है ना कि मीडिया कुछ अलग पोर्ट्रेट कर रही है और सलमान सर को लगेगा कि आपने कुछ गलत बोल दिया, तो ये पोर्ट्रेट जो हो रहा है ये कब खत्म होगा आपको लगता है?
मैंने बोला ना सलमान जी मुझे बुलाएं, सलमान जी बुला के अपना बड़ा दिल दिखाए ना, जिस जिस दिल के लिए वो जाने जाते हैं, गोल्डन हार्ट है ना, तो वो मेरे साथ क्यों नहीं दिखा रहे हैं? एक लड़की के साथ मैं तो बोलती हूँ, अगर ये न्यूज़ गलत भी है, ध्यान से सुनिए, अगर ये न्यूज़ गलत भी है, हेमा तुम इधर आओ, ये मुझे बताओ ये क्या क्या हुआ था। आप जानिए ना, आपके बारे में न्यूज़ चल रही है, एक लड़की के बारे में जिसको आप बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। यहाँ पे एक लड़की आ गई तो बात ही खत्म हो गई। अभी राकेश सावंत जी को कैसे सपोर्ट किया था उन्होंने, है ना, किया था ना फ़ोन करके। तो मैं भी तो लड़की हूँ भाई, हाँ वो बात अलग है, और राकेश सावंत है मैं कुछ नहीं हूँ, लेकिन आपकी फिल्म का छोटे से एक हिस्सेदार रही हूँ मैं भी, है ना। और सबसे पहले एक इंसान हूँ जिसको आप चलाते हैं, बीइंग ह्यूमन फाउंडेशन, है ना, जिसके लिए आप जाने जानते जाने जाते हैं अपनी महानता के लिए, है ना। आप तो कितने करोड़ों लुटा देते हैं इंसानों के लिए, मेरे लिए एक दस पाँच मिनट का टाइम नहीं है आपके लिए। इतना सब कुछ चल रहा है, मैं किसको जाके बोलूं कि मैं सही हूं या मैं गलत हूं। सलमान जी इसको सम, इसको समझे बस अभी वही कि इसको कैसे ख़त्म करना है, क्योंकि ये चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है। तो आप एक बार मुझे बुलाएं, जैसे आप बिग बॉस में गलत को गलत और सही को सही करते हैं, वैसे आप मेरे साथ मिलके मुझे बात करके मुझे आप करें और पब्लिक के सामने एक एग्जाम्पल सेट करें कि एक लड़की hema sharma जो एक Selfie लेना चाहती थी, जब मुझे पता चला तो मैंने बुलाया और मैंने Selfie दी कि बात Selfie की है यार, मैं Selfie नहीं दूंगा तो कौन देगा।
है ना? तो एग्जाम्पल सेट करें। मेरा, मैंने अपने फ़ैन को हैप्पी किया तो ये तभी तो ख़त्म होगा, तब बनेगी ब्रेकिंग न्यूज़ कि salman khan तक पहुंची खबर, एक फ़ैन नाराज़ हुई एक Selfie के लिए। हेमा प्लीज़ कम, बात एक Selfie की है, आज एक चाय पिलाते हैं तुमको, तब लगेगा ना salman khan. तो मैंने क्या गलत बोला आप बताइए? अदरवाइज तो ये नेवर एंडिंग है, मैं अपनी सफाई देती रहूँगी, वो सुनते रहेंगे।
सर मैम आपको लगता है कि सलमान तक ये मैसेज गया भी होगा, तो क्यों नहीं बुला पा रहे, क्या डिले हो रहा है?
पता नहीं, या तो मैं दिखने में अच्छी नहीं लगती होंगी, अब क्या बोलूँ मैं, क्योंकि तब भी मुझे नहीं पहुँचने दिया था एक फ़ोटो लेने के लिए, Selfie लेने के लिए। कौन कौन नहीं, किस किस, कौन कौन Selfie नहीं ले लेता सलमान जी के। मेरी आंखों में प्रॉब्लम है, मेरे पास पैसा नहीं है, क्या नहीं है, मतलब ठीक है, I am I belong in middle class family, but क्यों ऐसा मेरे साथ? मैं आपको बता रही हूँ, ये नज़रअंदाज किया जा रहा है, ये अवॉइड किया जा रहा है इसको कि मुद्दे को दबा देते, क्योंकि salman khan जी अगर बोल जाएंगे कुछ भी तो मुद्दा बड़ा हो जाएगा ना। लेकिन salman khan जी आप बोलिए मत, आप बस मुझे बुला लीजिए, एक Selfie क्लिक करके सोशल मीडिया पे डाल दीजिए। सलमान जी के फ़ैन खुश, भगवान जी खुश, और ये hema sharma जो इतना रोई, इतनी बेइज्जती मैंने सही, इतने धक्के मैंने सहे, इतनी लाइनें में लगी, इतना ऑडिशंस दिए, इतना तो डिज़र्व करती हूँ मैं। I think I deserve.
Ma'am Salman के अगेंस्ट, मतलब सलमान के अगेंस्ट या सलमान के खिलाफ कुछ भी बोलने का हिम्मत चाहिए होता है, आपको हिम्मत कहाँ से मिली?
मैं सलमान जी के अगेंस्ट बोल कर रही हूँ, मैं तो आई
के बॉडीगार्ड के अगेंस्ट बोल रहे हैं।
नहीं, मैं इसलिए बोल रही हूँ ना, नहीं नहीं, मैं इसलिए बोल रही हूँ ना क्योंकि मेरे साथ हुआ है, है ना। सलमान जी, ये मैंने आपसे सीखा है सच बोलना। आप किसी को छोड़ते नहीं अगर आपके साथ कोई गलत करता है तो बैंड बजा देते हैं आप उसकी। मैं तो तीन साल बाद बोली हूँ क्योंकि मेरे पास पावर नहीं है, कुछ नहीं है। ये पता नहीं ऊपर वाले ने बुलवाया, मैं नहीं, नहीं तो मैं अभी भी चुप रहती, मैं तो भूल गई थी। मुझे किसी को बताने में भी शर्म आती है, शर्म आ रही थी, इसलिए मैंने किसी को बताया नहीं। How was your experience? It was very good. Salman ji कैसे हैं? बहुत अच्छे हैं। मैं तो मिली ही नहीं हूँ आपको, आपने तो कभी मैंने आके बोला ही नहीं मेरा नाम hema sharma है। बस ये कहना चाहती थी कि आप जैसे सबका करियर बनाते हैं, मेरा करियर छोड़िए, बस अपना हाथ मेरे सर पे रख दीजिए। तो आप ही से मैंने सीखा है ये इतना कॉन्फिडेंस के साथ बोलना, और मेरे साथ हुई है ये बात, और ये मैंने इसलिए बोली है, कोई मिर्च मसाला, कोई कहानी किसी के दूसरे के जीवन की मैंने नहीं उठाई है। ये मेरे साथ हुआ था और उस दिन मैं बहुत निराश हो गई थी अपने जीवन से, डिसअपॉइंट। उस दिन के बाद मैंने कसम खा ली थी, नो salman khan, क्योंकि बेइज्जती करने की भी एक हद होती है और किसी से मिलने की भी एक लिमिट होती है। तो I think मुझे लगा था उस दिन I am done.
आप क्या बोलना चाहोगे सलमान को?
अगेन सारा मुद्दा salman khan के ऊपर ही आ रहा है और हम लोग बार बार यही बोल रहे हैं कि सलमान से लेना देना नहीं है, बस उनको एक ही मैसेज है, जो आपके साथ के लोग हैं उनसे थोड़ा बच के रहिए, वही आपके साथ रहते हैं और वही आपके नाम के साथ खेलते हैं, क्योंकि आपको तो आइडिया भी नहीं होगा ये इंसिडेंट क्या हुआ है, क्योंकि आपके पास तो हज़ारों लाखों लोग आते होंगे इस Selfie के लिए, बट जिस तरह का बिहेव होता है वो एक तरह से नेगेटिव नेगेटिव इम्प्रेशन छोड़कर जाता है कि फ़ैन के साथ क्या हुआ है।
और एक औरत ज़ात के साथ स्पेशली, है ना। तो थोड़ा सा आप किसी को भी अगर मना करना है कि Salman ji right now not possible, तो प्यार से कीजिए। इंसान, हर इंसान अच्छा ही होता है, मान जाएगा, उसके लिए धक्का देने की ज़रूरत नहीं है। विकी कौशल जी को धक्का दे दिया आपने, बताइए विकी कौशल जी को, तो आप कितनों को धक्का देते होंगे? प्लीज़ आप थोड़ा सा अपनी आंखों से पर्दा हटाएं, दुनिया में और भी इंसान रहते हैं और हर इंसान कीमती है और हर इंसान की उतनी ही वैल्यू है जितनी आपकी वैल्यू है। हर इंसान रोटी खाता है जैसे आप खाते हैं, हर इंसान उसी तरीके से उठता है जैसे आप उठते हैं। सिर्फ बैंकों में, अकाउंट में मनी का थोड़ा आंकड़ा आगे पीछे हो सकता है, सारी हरकतें वैसी ही होती है हर इंसान की जैसे आपकी होती है, वैसे ही दुख होता है जैसे आपको होता है। बस इतना ही बोलूँगी, मैं भी एक इंसान ही हूँ, फ़ैन छोड़ दीजिए, एक्टर्स छोड़ दीजिए, बस मैं भी एक इंसान हूँ। तो मेरे साथ ये अच्छा नहीं हुआ और मेरी आपसे ये अपील है, रिक्वेस्ट है कि आप मेरी एक बार बात सुनिए।
इंटरव्यू देते हुए आपकी आँख में आंसू देख रहे हैं, तो ये तीन साल भी हो गए आपको, अभी तक जेल ताज़ा।
मैंने आपको बोला ना कि ये जो घटना मेरे साथ हुई है ये ऐसी हुई है कि मैं इसको शायद जब आखिरी सांसें मैं ले रही होंगी तब भी मैं नहीं भूलूंगी, क्योंकि मेरी उम्मीद टूटी थी उस दिन, मेरी आत्मा टूटी थी, आत्मा। मैं आपको सच बताऊं, ये अच्छा नहीं हुआ। मैंने, मेरी आत्मा से आवाज़ आई थी, salman khan ये अच्छा नहीं हुआ, सौ लोगों के बीच में मेरी बेइज्जती की गई है, किस बात के ऊपर? मिलना चाहती थी मैं सिर्फ, क्या क्या नहीं किया मैंने। और आज ये वीडियो वो लोग देख रहे होंगे जिनको मैंने फ़ोन करके बोला था कि भाई मुझे मिला दो ज़रा, I am hundred percent sure मैं मिलना चाहती हूँ। आज वो देख के सोचते होंगे यार इसने तो मुझे भी बोला था यार, हम बात तो सही बोल रही है ये, हाँ यार इसके उसको धक्के तो मारे थे इसने, मैं भी तो बैठा था वही। ये सब लोग सोच रहे होंगे देख के। तो मैंने जो बोला है वो सच बोला है और मैं चाहती हूँ सलमान जी आप सच का साथ दें, तभी बिग बॉस हिट होगा। Thank you.